भोजपुरी फिल्म स्टार और सिंगर इन दिनों बिहार के मुख्यमंत्री Nitish कुमार को खूब याद कर रहे हैं। थोड़े दिन पहले भोजपुरी स्टार खेसारी लाल यादव ने बिहार के मुख्यमंत्री Nitish कुमार से गुहार लगाते हुए कहा था कि उन्हें धमकियां मिल रही हैं। खेसारी लाल यादव ने कहा था कि अगर धमकी देने वाले के ऊपर एक्शन नहीं लिया गया तो वो बिहार को छोड़ देंगे। पता नहीं इस मामले में नतीजा क्या निकला, लेकिन अब एक और भोजपुरी स्टार Pawan Singh ने बिहार के मुख्यमंत्री Nitish कुमार से गुहार लगाई है। भोजपुरी सुपरस्टार कहे जाने वाले Pawan Singh ने सीएम Nitish से अपील की है कि भोजपुरी भाषा की गरिमा को बचाए रखने के लिए कैबिनेट से कानून बनाया जाए। सोशल मीडिया पर इसे लेकर Pawan Singh ने एक पोस्ट भी लिखा है। आपको बता दें कि Pawan Singh जो हैं और खेसारी लाल यादव दोनों के बीच विवाद जो है वो समय-समय पर सामने आता रहा है और Pawan Singh ने Facebook पर अब जो पोस्ट लिखा है वो आपको बताने जा रहे हैं। बिहार की सभ्यता संस्कृति में भोजपुरी का बहुत ही बड़ा महत्व है। अब गीत संगीत के माध्यम से जिस तरह जातिवाद का जहर बोया जा रहा है उस पर अंकुश लगना चाहिए। भोजपुरी भाषाई कुछ कलाकारों की वजह से बिहार में जातिगत उन्माद ना फैले, इसके लिए आपसे अनुरोध है कि कैबिनेट के माध्यम से जल्द ही कानून बनाकर बिहार में इसे लागू किया जाए। इससे भोजपुरी भाषा की गरिमा और बिहार का अस्तित्व बचेगा। Pawan Singh ने जो बातें कही हैं उसका सीधा मतलब निकाला जाए तो वह खेसारी लाल यादव की तरफ ही इशारा कर रहे हैं। दरअसल जातिगत लाइन पर भोजपुरी के कई कलाकार एक दूसरे को चुनौती देते रहते हैं। खेसारी लाल यादव और Pawan Singh के बीच जो टकराव है वह कोई नया नहीं है। ऐसे में Khesari के बाद अब Pawan Singh ने भी मुख्यमंत्री के सामने गुहार लगा दी है। फर्क केवल इतना है कि Khesari ने अपनी व्यक्तिगत परेशानी को लेकर के और धमकी मिलने को लेकर के Nitish कुमार से फरियाद लगाई और Pawan Singh कह रहे हैं कि भोजपुरी को बचाना है तो कानून बनाइए। दो दिन पहले खेसारी लाल यादव ने मुख्यमंत्री से गुहार लगाते हुए कहा था कि उन्हें यूट्यूबर गौतम सिंह की तरफ से धमकी मिल रही है। खेसारी लाल यादव ने आरोप लगाया था कि यूट्यूबर के खिलाफ एक्शन लिया जाए। खेसारी लाल यादव के बाद अब Pawan Singh सामने आए हैं और भोजपुरी इंडस्ट्री की यह लड़ाई अब Nitish कुमार के सामने ही छिड़ती दिख रही है।
गुरु समीर जी।
नमस्कार। ईश्वर की बनाई इस दुनिया में जहाँ कुछ लोगों के पास अपार समृद्धि और धन दौलत है, तो वहीं कुछ के पास सिर्फ दुख और निराशा। लेकिन इन दुखों के समाधान के लिए ईश्वर ने कुछ दिव्य पुरुषों को हमारे बीच भेजा है, जो हर तरह की समस्याओं का हंड्रेड परसेंट समाधान करते हैं, जैसे नौकरी, कारोबार, गृह कलेश, विदेश यात्रा, प्रेम विवाह, बंदिश बाधा, प्रॉपर्टी, रूठे को मनाना और चौकी की शक्तियों के स्पेशलिस्ट।
गुरु समीर जी घर बैठे पाएं समाधान।